पाठः त्रयोदश अमृतम संस्कृतम सप्तम वर्गाय। अमृतम संस्कृतम अर्थात संस्कृत भाषा अमृत के समान है। इसमें हम संस्कृत भाषा के महत्व के विषय में जानेंगे। विश्वस्य उपलब्धासु भाषासु संस्कृत भाषा प्राचीनतमा भाषा अस्ति। संसार की उपलब्ध भाषाओं में संस्कृत भाषा सबसे प्राचीन भाषा है। भाषेयम् अनेकासां भाषाणां जननी मता। भाषाओं में अनेकासां यानी अनेकों भाषाणां भाषाओं की जननी अर्थात माता, मता यानी मानी गई है। संस्कृत भाषा सभी भाषाओं की जननी मानी गई है, अनेकों भाषाओं की। प्राचीनयो यानी प्राचीन, ज्ञान विज्ञानियो ज्ञान और विज्ञान की निधि अर्थात खजाना, अस्याम यानी इस भाषा में सुरक्षिता अर्थात सुरक्षित है। संस्कृतस्य महत्व विषये केनापि कथितम। संस्कृत के महत्व के विषय में किसी के द्वारा अब यानी भी कथितम कहा गया है। भारतस्य प्रतिष्ठे द्वे संस्कृतम संस्कृतस्तथा। भारत की दो प्रतिष्ठा है, संस्कृतम अर्थात संस्कृत भाषा तथा यानी और संस्कृति, भारत की संस्कृति। इयं भाषा अति वैज्ञानिकी, यह भाषा बहुत ही वैज्ञानिक है। केचन कथयन्ति, कुछ कहते हैं, यत् यानी कि संस्कृतमेव संगणकस्य कृते सर्वोत्तमा भाषा, कि संस्कृत भाषा ही कंप्यूटर के लिए सबसे अच्छी भाषा है। अस्यां वाङ्मयं वेदाः पुराणैः नीतिशास्त्रैः चिकित्सा शास्त्र आदिभिश्च समृद्धम अस्ति। इसका जो वांग साहित्य है भाषा का, इसमें वेद पुराणों के द्वारा, नीति शास्त्र के द्वारा, चिकित्सा शास्त्र आदि शास्त्रों के चयन और इससे समृद्ध अस्ति यानी है। कालिदासादीनां विश्वकवीनां काव्य सौंदर्यम अनुपमम। कालिदास आदि विश्व कवियों का काव्य सौंदर्य अतुलनीय है, जिसकी तुलना नहीं कर सकते।
कौटिल्यरचितम् अर्थशास्त्रं जगति प्रसिद्धम् अस्ति। गणितशास्त्रे शून्यस्य प्रतिपादनं सर्वप्रथमम् आर्यभटः अकरोत्। कौटिल्य अर्थात चाणक्य और विष्णुगुप्त आदि इनके अन्य नाम भी हैं। इनके द्वारा रचित अर्थशास्त्रम अर्थात जिसको इकोनॉमिक्स कहते हैं, जगती यानी संसार में प्रसिद्धम अस्ति, सबसे प्रसिद्ध है। गणित शास्त्रे शून्यस्य प्रतिपादन, गणित शास्त्र यानी अर्थात मैथमेटिक्स में शून्य यानी ज़ीरो का प्रतिपादन सबसे पहले आर्यभट्ट ने किया। चिकित्सा शास्त्र यानी साइंस का जो मेडिकल साइंस है उसमें चरक सुश्रुत्यो योगदानम विश्व प्रसिद्धम, चरक और सुश्रुत का योगदान विश्व में बहुत प्रसिद्ध है। संस्कृते यानी अन्यानि शास्त्राणि विद्यन्ते तेषु वास्तुशास्त्रं, रसायनशास्त्रं, खगोलविज्ञानं, ज्योतिषशास्त्रं, विमानशास्त्रम् इत्यादीनि उल्लेखनीयानि। संस्कृत में अन्य अर्थात दूसरे शास्त्रों में विद्यन्ते जाना जाता है, तेषु उसमें वास्तुशास्त्र, रसायन शास्त्र अर्थात केमिस्ट्री, खगोल विज्ञानम अर्थात जिसमें एस्ट्रोनॉमी यानी तारों की और चंद्रमा आदि ग्रहों के बारे में जो जानकारी है, ज्योतिष शास्त्रम यानी पामिस्ट्री, विमान शास्त्रम यानी वायुयान आदि यानों के बारे में, एरोनॉटिक्स इत्यादि, इन सब का उल्लेख इसमें है। संस्कृते विद्यमाना सूक्तयः अभ्युदयाय प्रेरयन्ति। संस्कृत में विद्यमान सुंदर उक्तियाँ यानी वचन अभ्युदयाय कल्याण के लिए प्रेरयन्ति प्रेरित करते हैं। यथा यानी जैसे सत्यमेव जयते, सत्य की ही जय हो, यह सूक्ति हमें मुंडकोपनिषद में मिलती है। वसुधैव कुटुंबकम, यह संपूर्ण पृथ्वी ही हमारा घर है। विद्या अमृतम अश्नुते, विद्या के द्वारा प्राणी अश्नुते यानी प्राप्त करता है, अभूत प्राप्त करता है।
योगः कर्मसु कौशलम, कर्म में कुशलता ही योग है। सर्वभूतेषु आत्मवत व्यवहारम कर्तुम, सभी प्राणियों के लिए आत्मवत अपने समान व्यवहारम कर्तुम, अपने समान ही व्यवहार करना चाहिए। जिस प्रकार का व्यवहार हम अपने लिए चाहते हैं वैसा ही अपने समान व्यवहार दूसरे के लिए करना चाहिए। संस्कृत भाषा सम्यक शिक्षयति, यह चीज़ संस्कृत भाषा में भली भांति हमें शिक्षा देती है। केचन कथयन्ति यत् संस्कृत भाषायां केवलं धार्मिकं साहित्यं वर्तते, एषा धारणा समीचीना नास्ति। केचन यानी कुछ कहते हैं कि संस्कृत भाषा केवल धार्मिक साहित्य इसमें है, यह धारणा उचित नहीं है। संस्कृत ग्रंथेषु मानव जीवनाय विविधा विषया समाविष्टा सन्ति। संस्कृत ग्रंथों में मानव जीवन के लिए अनेकों प्रकार के विषय इसमें समाहित हैं। महापुरुषाणाम मति, महान व्यक्तियों के बुद्धि, उत्तम जनानाम धृति, सज्जन लोगों का धैर्य, सामान्य जनानाम जीवन पद्धति, जो सामान्य जन है उनकी जीवन शैली च वर्णिता सन्ति, इसका वर्णन है। अतः अस्माभि हमारे द्वारा संस्कृतम अवश्यमेव पठनीयम, संस्कृत को जरूर पढ़ना चाहिए। तेन मनुष्यस्य समाजस्य च परिष्कारः भवेत्। उसके द्वारा अर्थात संस्कृत के द्वारा ही मनुष्य का, समाजस्य यानी समाज का, यानी और परिष्कारः भवेत् यानी उनका शुद्धि भवेत् यानी होनी चाहिए। उक्तम चा और कहा गया है, अमृतम संस्कृतम मित्र सरसम सरलम वचः भाषासु महनीयम यद ज्ञान विज्ञान पोषकम। हे मित्र, संस्कृत भाषा अमृत के समान है, सरसम रस से युक्त है, सरलम सरल है, वचः इसकी जो वाणी है रस से परिपूर्ण और सरल है। भाषासु भाषाओं में महनीयम यह महत्वपूर्ण है, यद यानी कि इसमें ज्ञान विज्ञान पोषकम और ये ज्ञान की और विज्ञान दोनों की पोषण करने वाली है। धन्यवाद।